बूर्णिंग क्लास्रेकंड इस इस मैस्स क्लास तुड़े वी आर गूंग तो डिस्कॉस अन अबॉट एक्सराइज 6.2 6.2 फेसेज इडेज एन कॉर्नर्स रिलेटेड है आपके यहां पर आपको बताई जाएगा कि वाटार फेसेज इडेज इडेज एन कॉर्नर्स 6.3 फेसेज इस अफ्लाट सर्फिस एन अडेज इडेज इस वहर टू फेसेज इस मिट अगरालस के वटारीज इस होने कॉर्नर्स आपको तो classroom में classroom का example लेके बहुत अच्छे से इसको explain भी किया गया है कि flat surface जो होती है उसे हम face करते हैं जहां पर two faces meet होते हैं उसे हम address करते हैं और corner को जहां पर address meet होते हैं उसे हम vertex या corner करते हैं और इसका plural vertex का plural vertices होता है तो यह definition आप कोशन डालके अपनी copy पर note down करेंगे ओके चिलन यहां पर यह picture के थूँ आपको दिखाए गया है क्यों बाइड बना हुआ है कोन है और sphere है यहां पर यह देखें आपका corner face it is को arrow से शौन कराए गया है उसके नीचे आपकी चार्ट बना हुआ टेबल चार्ट यहां पर shapes given है और faces it is corners भी given है और उसमें उनके numbers लिखे हुए हैं कि cube में 6 face 12 it is और 8 corners होते हैं cube occupied दोनों में यह same होते हैं okay sphere में 1 face 0 it is 0 corners cone में 2 face 1 it is 1 corners cylinder में 3 face 1 it is and 0 corners होते हैं 6.2 how many faces a cube has लिखेंगे आप फिल करेंगे आप पर 6 how many faces a cube has 6 how many areas a cube has 12 how many faces a sphere has 1 how many corners a cone has 1 इस तरह सी आप fill in the blanks है आप इसको इस तरह से fill कर लेंगे और इससे related question आपसे इस exam में पूछा भी जा सकता है next जो question है वो है आपका match the following columns column A में आपको shapes से बने हुए है और column B में आपको shapes related object दिये हुए है उसको आपको match कराना है circle का जो object है वो है आपका ball triangle का cone cylinder का cane number D पे है cube उसका है dice और number E पे है आपका cuboid cuboid को brick इससे तरह इससे match कराएंगे और do this exercise in your math book okay children thank you class